हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल को लगने वाला है। इंडिया में दिखाई देगा या फिर नहीं, इसकी सही timing क्या है, timing को लेकर बहुत सारे ज़्यादा डाउट रहते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सही timing बताऊंगी, ये भी बताऊंगी कि ये ग्रहण जो पड़ने वाला है 20 अप्रैल को, क्या ये इंडिया में दिखाई देगा या फिर नहीं, कहाँ-कहाँ दिखाई देगा, कौन-कौन से देशों में दिखाई देगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। आपको वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करना है, पूरा एंड तक वॉच करना है। अगर आप गर्भवती हैं तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है ये वीडियो, क्योंकि प्रेगनेंसी के टाइम पर गर्भवती महिलाओं को बहुत ज़्यादा नियम फॉलो करने की ज़रूरत होती है ताकि होने वाले बच्चे पे बुरा प्रभाव ना पड़े ग्रहण का, ठीक है। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए वीडियो के एंड तक। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपकी एक लाइक से हमें बहुत खुशी मिलती है। और दोस्तों, इसी तरह की और वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे, ठीक है, सूर्य ग्रहण से पहले, ताकि आपके होने वाले बेबी को कोई भी परेशानी बिल्कुल ना हो। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करके रखें, ताकि दोस्तों इसी तरह की हर वीडियो आपको टाइम से पहले ही मिल जाए, ठीक है। इतना आप कर लीजिए, ये करना बिल्कुल फ्री है और आपके लिए सही होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको सूर्य ग्रहण के बारे में कुछ बताना चाहते हैं। सूर्य ग्रहण किसे कहते हैं? देखिए, बी 20 अप्रैल को ये जो सूर्य ग्रहण लगने वाला है, 2023 का पहला सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल को लगेगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा, ठीक है। अब ये जानते हैं कि आखिर सूर्य ग्रहण किसे कहते हैं। पृथ्वी और सूर्य के बीच में चांद के आ जाने से पृथ्वी पर रोशनी नहीं पहुंच पाती है, जिसके कारण कुछ समय के लिए पृथ्वी का कुछ सतह दिन के उजाले में भी अंधेरा दिखने लगता है। वैज्ञानिकों के मुताबिक सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी जब एक सीधी रेखा में आ जाते हैं तब सूर्य ग्रहण लगता है, ठीक है। इतना आपका डाउट क्लियर हुआ। अब मैं आपको सूर्य ग्रहण के बारे में कुछ और बताना चाहती हूँ कि गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण के टाइम पर कौन-कौन सी गलतियाँ नहीं करनी है। अगर आप गर्भवती हैं तो आपको ध्यान से ये वीडियो पूरा देखना है। मैं आपको timing भी बताऊंगी, घबराइए नहीं, पहले कुछ ज़रूरी जानकारी आप ध्यान से सुनिएगा। अगर आप गर्भवती हैं, 20 अप्रैल को ये सूर्य ग्रहण लग जाएगा। हालांकि दोस्तों, अ, इसका जो सूतक है वो इंडिया में मान्य नहीं होगा, क्योंकि ये जो ग्रहण पड़ने वाला है वो इंडिया में दिखाई नहीं देगा। लेकिन गर्भवती हैं तो आपको नियम फॉलो तो ज़रूर करने चाहिए, चाहे दिखाई दे या फिर नहीं, ठीक है। क्योंकि एक ही चांद है, एक ही, अ, एक ही सूर्य है, तो थोड़ा बहुत मतलब प्रभाव तो रहता ही है। तो दिखाई दे इंडिया में या फिर नहीं, लेकिन आपको छोटे-मोटे नियम पालन करने हैं। गर्भवती महिलाएं हैं, ध्यान से सुनिए।
सूर्य ग्रहण से पहले ही आपको तुलसी के पत्ते तोड़ के रख लेने हैं। ये काम आप एक दिन पहले भी कर सकती हैं। ध्यान रहे, तुलसी के पत्ते आपको संडे को नहीं तोड़ने हैं, यानी कि रविवार और मंगलवार को तुलसी के पत्ते आपको छूने भी नहीं है, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है। तो तुलसी के पत्ते आपको पहले ही तोड़ लेने हैं। सूर्य ग्रहण जब लगने वाला हो उससे पहले ही आपको खाने पीने की जो भी सामग्री है उसमें एक एक तुलसी का पत्ता डाल दें। ऐसा करने से जो भी खाना पीना होता है वो दूषित नहीं होता है। ये चीज़ें आप ज़रूर कर लें, ठीक है।
आम इंसान भी ऐसा ज़रूर करें, ऐसा नहीं है कि गर्भवती महिलाएं करें, हर कोई ये चीज़ें ज़रूर करें। इससे दूषित नहीं होता है भोजन, बुरा प्रभाव भोजन पर नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ये सब आपको करना है, पहले ही तुलसी के पत्ते पहले ही तोड़ के रखने हैं। अब बाई चांस आपको प्यास लग रही है, पानी पी सकती हैं, बस आपको कुछ चीज़ें करनी है, जैसे कि जो पानी आप पिएंगी उसमें पहले ही तुलसी का पत्ता डाल दीजिए और वो पानी आप ग्रहण काल के भी दौरान पी सकती हैं, ठीक है।
तो ग्रहण काल के दौरान आप
तो पानी आप पी सकती हैं, बस तुलसी के पत्ते डले हुए होने चाहिए। बस उस टाइम पे आपको खाना नहीं खाना है, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है। बाहर नहीं निकलना है, चॉपिंग वगैरह जो सिलाई कढ़ाई बुनाई ये चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं करनी है। और हाँ, अगर आप साड़ी पहनती हैं तो साड़ी में पिन वगैरह आप पहले ही निकाल दीजिए, ऐसा करना सही रहता है। और जो नुकीली चीज़ें होती हैं उनसे आप दूरी बनाए रखें अगर आप गर्भवती हैं तो, ठीक है। इन चीज़ों का विशेष रूप से ध्यान रखिए दोस्तों, ताकि होने वाले बच्चे पर परेशानी ना आए, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ और आपको क्या करना है। जब ग्रहण काल स्टार्ट हो जाए तो आप एक नारियल पहले ही मंगा के रख लीजिए, ठीक है। वो नारियल जब ग्रहण स्टार्ट हो जाए अपने पास रखिए, गोद में भी रख सकती हैं या फिर अपने पास में रख सकती हैं, लेकिन मुट्ठी बंद करके नहीं बैठना है, इस बात का आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, आपको मंत्रों का जाप करना है या फिर भगवान का नाम लेते रहना है या फिर भजन कीर्तन आप कर सकती हैं। ऐसा करना बेहद ही शुभ होता है। मंदिर के जो कपाट होते हैं ग्रहण काल से पहले ही आपको बंद कर देने हैं। भगवान की जो प्रतिमाएं होती हैं उनको टच बिल्कुल नहीं करना है, इस बात का भी विशेष रूप से ध्यान रखें गर्भवती महिलाएं, ठीक है। जब ग्रहण की जो समाप्ति हो जाए उसके बाद आपको गंगा जल से स्नान करना है। गंगा जल से छिड़काव कीजिए पूरे घर में ताकि पवित्र हो जाए सब कुछ। और जो मंदिर है उसकी साफ़ सफाई कीजिए, गंगा जल से छिड़काव कीजिए और उसके बाद आपको नहा धो के पूजा अर्चना करनी है और उसके बाद आपको दान करना है। अगर आप गर्भवती हैं तो दान ज़रूर करें ग्रहण काल जब समाप्त हो जाए उसके बाद, ठीक है। तो ये सब आपको करना है। दान में आप ज़रूरतमंद को दाल चावल अनाज का या फिर रुपयों का, कपड़ों का भी दान कर सकती हैं, ये चीज़ आपके ऊपर डिपेंड होती है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जब दान आप कर देती हैं तो जो नारियल था वो आप बहते हुए पानी में डाल सकती हैं या फिर किसी अन्य को दे भी सकती हैं प्रसाद के रूप में, लेकिन आपको तोड़ना फोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, इस बात का ध्यान रखें। किसी और को दे सकती है, नहीं तो आप बहते हुए गंगा जी गंगा जी में या फिर किसी नहर में, नदी में डलवा सकती हैं। ये करना बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ इसकी सही timing क्या है और ये कहाँ कहाँ दिखाई देगा। तो दोस्तों साल 2023 का पहला जो सूर्य ग्रहण है वो 20 अप्रैल को लगेगा। इसकी timing सुबह सात बजकर चार मिनट से ये शुरू हो जाएगा। सुबह सात से चार बजे से ये शुरू हो जाएगा और बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा, ठीक है। इतना आपको ध्यान रखना है। इसकी timing सुबह सात बजकर चार मिनट से शुरू हो जाएगा और दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। दिन गुरुवार होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, इसकी timing ध्यान रखनी है। और मैं आपको बता दे रही हूँ दोस्तों, ये जो सूर्य ग्रहण है वो इंडिया में नहीं दिखाई देगा। ये सूर्य ग्रहण दक्षिणी पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिका में नजर आएगा। आपको बता दें भारत में दिखाई नहीं देगा और इसका सूतक काल भी मान्य नहीं होगा भारत में। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसी तरह की और वीडियो देखना चाहते हैं ना टाइम से पहले तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।